नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, फैमिली फ्रेंड्स के साथ खुश होंगे। और आज मैं आपको कुछ सीड दिखाऊंगी जो कि मैंने एक गार्डनर है उनसे मंगाए हैं। हालांकि ये सीड आने में काफ़ी टाइम लग गया मेरे हिसाब से, क्योंकि मैंने फर्स्ट बार मंगाए हैं तो हो सकता है कि इतनी ही देर में आते हों लगभग। तो मैं आपको दिखाती हूँ कौन से सीड मैंने मंगाए हैं। और सुबह का टाइम है, जैसे कि मैं अभी नहा धो के आई हूँ और <laughs> दिखाती हूँ आपको मैंने कौन से सीड मंगवाए हैं। तो यहाँ से देखिए, ये है वो सीड जो मैंने मंगवाए हैं। और वैसे तो स्पीड पोस्ट से उन्होंने बोला है, मतलब कि ये ना बाय पोस्ट आए हैं, ऐसा नहीं कि ये देखिए, ठीक है, इसमें बहुत काटा पीटी हो रखी है पीछे की तरफ। तो एक हफ्ते के बाद ये सीड आए हैं और मैंने अपना gardening के लिए मंगवाया है ये। मैं एड्रेस यहाँ पर छुपा रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मेरा ही एड्रेस लिखा है, किसी और का नहीं है। पहले मैं इनको ग्रो करके देखूँगी, अगर ये ठीक ठाक चल गए, रिज़ल्ट अच्छा मिला, फिर मैं उसके बाद ये जो गार्डनर है इनका नाम आप सबके साथ शो कर दूँगी। अगर आपको सीड मंगवाने होंगे तो इनसे मंगवाइएगा। बहुत से लोग कहते हैं कि ये सीड अच्छा रखते हैं और ज़्यादा महंगे भी नहीं है। मैं पहले इनको अनबॉक्सिंग करूँगी, सीड खोल कर देखूँगी इसकी क्वालिटी कैसी है, ग्रो करके देखूंगी, उसके बाद मैं अपनी राय किसी वीडियो में आप सबके साथ शेयर करूंगी। और जो मेरा gardening चैनल है उस पर भी मैं ज़रूर बताऊंगी कि ये सीड जो हैं सच में अच्छे हैं या कैसे हैं कैसे नहीं हैं। इसके लिए मैंने किसी से एक भी रुपया नहीं लिया है, ये मैं अपनी राय दूंगी, अपना रिव्यू रखूँगी कि जो सीड हम ऑनलाइन मंगाते हैं वो कैसे चलते हैं। इससे पहले मैं मीशो से और अमेज़ोन से मंगाती थी, वहाँ से भी कुछ प्लांट भी मंगाए हैं मैंने, वो ठीक ठाक चलते हैं, ग्रो होते हैं, उनका मुझे पता है क्योंकि पिछले लगभग एक साल पहले भी मैंने मंगवाए थे, 6 महीने पहले भी मंगवाए थे और उससे पहले भी काफ़ी बार सीड वगैरह मंगा के देख चुकी हूँ, क्योंकि हम 5 से 6 सालों से gardening कर रहे हैं। तो बहुत से सीड अच्छे चलते हैं, बहुत अच्छे चलते हैं, और बहुत से ऐसे हैं कि हज़ार बार मेहनत करने के बाद भी वो बिल्कुल भी ग्रो नहीं होते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूँगी कि इनकी अनबॉक्सिंग भी करके आपको दिखाऊँ और अपना जो मेरा खुद की राय है वो भी इसके बारे में मैं ज़रूर बताऊंगी। चले देखते हैं आगे आप सबके साथ आज हम क्या शेयर करेंगे।
और दिखाया ही नहीं कि आज की हमारी हार्वेस्टिंग कितनी हुई है। तो यहाँ आप देख सकते हो 2 तोरी है बड़े साइज़ की, ऐसे नहीं कि छोटी मोटी सी है, 2 तोरी है, कुछ बीन्स हैं और ये कुछ करेले हैं। करेले छोटे साइज़ के हैं क्योंकि पॉट साइज़ जितना बड़ा होगा करेले का आकार भी उतना बड़ा होगा। कैल्शियम और आयरन अपने प्लांट की मिट्टी में डालो तो ये जो आपको हार्वेस्टिंग मिली है ये बड़ी होने लगेगी। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं।
चलिए दोस्तों, आज आपके साथ एक tasty recipe शेयर करते हैं। ये मैंने थोड़ा सा पनीर लिया है, लगभग 100 ग्राम के करीब होगा, और इसमें मैंने डाला है सबसे पहले हींग। आज मैं आपको बहुत ही अच्छी बेसन की सब्ज़ी बनाना सिखाऊंगी। जब आपके पास कुछ भी ना हो और ये टेस्टी सी सब्ज़ी जब आप बनाओगे ना तो हर दूसरे दिन आप सोचोगे कि मैं इसे ही बनाऊँ।
कसूरी मेथी डाली है, गरम मसाला, चाट मसाला, नमक, ये सब डालकर अच्छी तरीके से आपको इसको मिक्स कर लेना। आप चाहो तो यहाँ पर हरी मिर्च, प्याज, टमाटर जो आपके पास हो वो सब कुछ डाल सकते हो, जो चाहे सब्जी डाल सकते हो, जो चाहे इसके अंदर आप मसाले डाल सकते हो। पनीर की जगह आप और कुछ और भी ले सकते हो, जैसे सब्जियाँ अगर बाइंड नहीं हो रही हैं तो आप उसमें थोड़ा सा आलू डाल सकते हो, पनीर को हटा सकते हो। मैंने पनीर लिया है क्योंकि मैं बना रही हूँ panir gatte. जी हाँ, तो यहाँ देखिए मैंने बेसन लिया है 4-5 चम्मच के करीब, हींग, नमक, गरम मसाला और इसके बाद हल्दी, जो मसाले आप इसमें डालना चाहो वो डाल सकते हो। और मैंने चाट मसाला भी इसमें डाला है। और जो हम सब्जियों में मसाले डालते हैं ना वो सारे मसाले आप इसमें डाल सकते हो। चाहो तो आप इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। मैंने अपने हथेली पर थोड़ा सा ऑयल लिया और इस तरह से, मतलब 1 चम्मच के करीब होगा, इस तरह से मैंने इसको अपने बेसन को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद आप देखोगे तो ये ना थोड़ा थोड़ा सा मुट्ठी जैसा बनने लगेगा, ठीक है। तो इसको मुयोइन बोलते हैं, आपको ये करना है। और इसके बाद आपको इसमें दही डालना है। इस टाइम पर मेरे पास दही थोड़ी सी कम थी तो मैंने इसमें दही थोड़ी सी कम डाली है। आप चाहो तो इसको पूरा जो बैटर है इसको दही से ही गूंद सकते हो, मतलब जैसे हम आटा लगाते हैं ना उस तरह से आटा बना सकते हो, आटे की तरह इसको गूंद सकते हो, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके डालना। अगर आप ज़्यादा डालोगे तो ये बिल्कुल लिक्विड ही हो जाएगा। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप पानी से भी कर सकते हो, लेकिन दही से करोगे तो बहुत अच्छा होगा। आप देखिए जब ये इस तरह से हो जाएगा ना, आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको लगेगा कि ये तो मेरे सारा हाथ में चिपक गया, इसका मैं क्या करूँ, तो आपको डालना है इसमें 1 चम्मच ऑयल, कोई सा भी ऑयल जब आप अपने घर में यूज़ करते हो खाने में, सब्जियां बनाने में, वो वाला ऑयल। और अच्छी तरीके से आपको इसको मिक्स कर लेना है। अपने हाथों को पहले अच्छे से ऑयल से लगा लेना और उसके बाद आप इसको इस तरह से मिक्स करते रहोगे ना तो अपने आप ही इवन हो जाता है, मतलब आटे की शेप में आ जाता है। 2-4 मिनट के लिए इसको रख देना रेस्ट के लिए। और यहाँ पर मैंने एक बर्तन लिया है, उसमें मैंने पानी डाल रखा है, थोड़ा सा नमक और हल्दी डाली है। आप चाहो तो कुछ भी मत डालो और आप चाहो तो जो मैंने आपको बताया है वो डालो। हमें सिर्फ इसको बॉईल करना है। थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच के करीब इसमें ऑयल डाला है, सरसों का तेल, और इसको उबलने देंगे पानी को अच्छी तरीके से। जब ये पानी अच्छी तरीके से उबल जाएगा, गैस की फ्लेम मैंने लो कर दी है, वो आराम से गर्म होगा पानी, तब तक हम यहाँ पर बना लेते हैं अपना छोटे छोटे से लड्डू। जी हाँ, हम यहाँ पर बना रहे हैं गटके। तो पनीर की जो फिलिंग है वो इसके अंदर ही होगी। आप इसको दो तरीके से बना सकते हो, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे बनाओ, या फिर आप इसको पूरा पूरी की तरह या रोटी की तरह बेल लो और उसके बाद सारा इसके अंदर भर कर और रोल बना सकते हो। एक तरीका तो वो हो गया। दूसरा मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ, मैंने इसको छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ ली और उसके बाद छोटे छोटे से लड्डू बना लिए हैं। अब इसी लड्डू को आप पूरी की तरह इस तरह फैलाओ, जिस तरह से आपको अभी ब्लॉग में दिख रहा है उस तरह से फैला लो हथेली पर रखकर, और ये थोड़ा थोड़ा सा बैटर जो है इसके अंदर आपको फिल करना। और बस जैसे हम आलू का पराठा बनाते हैं ना, सेम उसी तरीके से आपको इसको बंद कर देना। ये देखिए बहुत जल्दी आसानी से बंद हो जाता है। और इस तरह से रोल कर देना। रोल करने के बाद आपको दिखेगा इवन हो जाएगा ये।
मैं ये सारे इसी तरीके से बना लूँगी। अगर आपको सारे बनाकर दिखाऊंगी तो व्लॉग बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाता है। देखिए एंड वाला मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से आपको इसको पूरी का शेप दे देना, अपने हाथों से ही आप दे सकते हो। एंड में बहुत ज़रा सा बचा था, बस उसी को मैंने इसके अंदर फिल किया है, भरा है। आपको भी इसी तरीके से इसके अंदर भर लेना है और इसको अच्छी तरीके से आपको बंद करना है। यहाँ पर ध्यान ये रखना, अगर आपने अच्छी तरीके से बंद नहीं किया तो पानी में जाते ही ये खुल जाएगा। तो बंद करने की तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देना है, अच्छी तरीके से इसको बंद करना है। अब ये देखिए सारे बन चुके हैं, ये देख सकते हो आप, बिल्कुल प्यारा सा कलर आया है और देखने में ऐसा लग रहा है जैसे हम सच में लड्डू बना रहे हैं। अब इस तरफ देखिए, यहाँ हमारा पानी जो है वो गर्म हो चुका है। अब इस पानी में आपको एक एक करके डालना है, दूर दूर डालना है शुरुआत में। और जब आप ये डालोगे तो पानी उबलता हुआ रहना चाहिए, गैस की फ्लेम हाई होनी चाहिए और धीरे धीरे कर ही आपको सारे डालने हैं। जब आप सारे डाल दोगे तब आप देखोगे कि ये थोड़ी देर के लिए तो नीचे ही चिपके रहेंगे, लेकिन आपको इसको बिल्कुल भी नहीं घुमाना। अगर आप घुमाओगे तो ये सारे टूट जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे। ऐसा नहीं करना, 1-2 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना। उसके बाद आप देखोगे कि धीरे धीरे करके सब के सब ऊपर आ जाएंगे, पानी में तैरने लगेंगे। तो आपको ध्यान ये रखना है, कम से कम 5 से 7 मिनट तक इनको अच्छी तरीके से आपको उबाल लेना है। उबालने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं और उसके बाद आपको इनको हल्का सा फ्राई कर लेना। आप चाहो तो डीप फ्राई कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर बहुत हल्का सा फ्राई किया था। अब देख सकते हो, अब यहाँ पर एक छोटी वाली जो चम्मच होती है ना, वो एक दो मुश्किल से 2 चम्मच के करीब ही मैंने इसमें ऑयल डाला है। और उसके बाद ये एक एक करके डालेंगे, जितना आपका इस ऑयल में आए उतने ही आप इसमें ये डालो गटके और उनको थोड़ा थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है, डीप फ्राई करोगे तो ये बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है। आपकी मर्ज़ी, अगर आप चाहो तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन मैंने इसको बस हल्का सा रोस्ट किया था और गोल्डन कलर जो है वो इस पर आना चाहिए। गोल्डन कलर आएगा तभी ये खाने में बहुत अच्छा लगेगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए कुछ इस तरह से मैंने इनको फ्राई कर लिया है और बाकी जो बचे हैं उनको भी इसी ऑयल में डाल देते हैं 2-2 3-3 करके और उनको अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं सारे के सारे फ्राई कर लेती हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे आगे का प्रोसेस जो है वो करेंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, ये लास्ट बैच है जिसको मैं फ्राई कर रही हूँ। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा ऑयल और डाला है और उसमें अदरक लहसुन का जो मैंने पेस्ट बना कर रखा था वो डाला है, 3 चम्मच के करीब, 3 चम्मच बोला है मैंने। उसके बाद हींग डाल दिया है चुटकी भर के और बस इतना ही ऑयल काफ़ी है, आपको ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ज़्यादा ऑयल तैरता हुआ ऑयल अच्छा लगता है तो आप और ऑयल जो है उसको ऐड कर सकते हो। बस मैंने इतना ही डाला और 2.5-3 चम्मच के करीब मैंने टमाटर की पेस्ट जो होता है वो पीस कर रखा था वो डाल दिया, हल्दी डाल दी है, कसूरी मेथी, उसके बाद गरम मसाला, धनिया पाउडर और ये देगी मिर्च मैंने डाली है इसमें। ये सारी चीज़ें डालकर और लास्ट में डाली मैंने 1 चम्मच के करीब मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सारे मसाले कम या ज़्यादा कर सकते हो जितने आपको अच्छा लगे। अब यहाँ पर जो मेरी थोड़ी सी दही बची थी ना वो भी मैंने इसमें डाल दिया। अगर आप दही डालोगे ना तो बहुत ही रिच टेस्ट इसका हो जाएगा और फ्लेवर बहुत ही कमाल का आएगा। तो दही डालने के बाद आपको इसको लगातार चलाते रहना है, गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखना है, हाई बिल्कुल भी नहीं करना है और लगातार आपको इसको चलाना है। अगर आपने इसको नहीं चलाया, ऐसे ही छोड़ दिया तो फिर दही जो होती है ना वो फट जाती है। अब पानी वही ऐड किया है मैंने जिसमें हमने अपने गट्टों को उबाला था।
अब देखिए इसके बाद इसको अच्छे तरीके से हमने पानी को बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद आप देख सकते हो अच्छा सा इसमें जो है बॉईल हो चुका है पानी। अब मैंने जितने भी मेरे Gatte थे वो फ्राई करके जो रखे थे वो सारे मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। और लास्ट में मैं नमक डाल रही हूँ। नमक आपको इस तरह से डालना है कि आपने जब Gatte बनाए थे उसमें भी नमक है और जो हमने बैटर फीलिंग जो बनाई थी वो उसमें भी नमक है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए आपको नमक डालना है। और मैंने यहाँ पर लिड लगाकर इसको पका लिया और उसके बाद देख सकते हो क्या कमाल की सब्जी बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी थी।